नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले जो भी बीए के छात्र जिनका सब्जेक्ट सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र है और उनकी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में लिखित परीक्षा होने वाली है, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने टॉप लेवल के क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, सारे क्वेश्चन टॉप लेवल के हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन आप लोगों को बताएंगे और इन सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को याद करके आपके एग्जाम में जाना है। बहुत सारे चांसेज हैं इन सारे क्वेश्चन के आने के आपके एग्जाम में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं समाजशास्त्र से संबंधित है, ठीक है। तो जिनका भी एग्जाम है ध्यान से समझेंगे। इस वीडियो में मैंने लघु उत्तरीय क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो कि 40 से 50 नंबर के आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। आपका एग्जाम में जो लिखित परीक्षा होंगी वहाँ पर कुछ अति लघु उत्तरीय, कुछ लघु उत्तरीय और कुछ विस्तृत उत्तरीय पूछे जाएंगे। हालांकि इस वीडियो में हम लघु उत्तरीय की बात कर रहे हैं, अगले कोई वीडियो आएगी तो उसमें और भी क्वेश्चन हम आपको बताएंगे अति लघु उत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय के बारे में। तो पहला क्वेश्चन है जो कि टॉप लेवल का है कि समाजशास्त्र तथा मानव विज्ञान में संबंध स्पष्ट कीजिए। तो समाज तथा समाजशास्त्र तथा मानव विज्ञान में क्या संबंध है वो आप लोगों को लिखना है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, कौन सा टॉप लेवल का है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने क्वेश्चन बुक में या फिर आप लोगों के पास बुक है तो उसमें सर्च कर लीजिएगा, इंटरनेट पर भी रिसर्च कर सकते हैं, याद करके जाइएगा इसका आंसर, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन में टॉप लेवल का क्वेश्चन आप लोगों को बता रहा हूँ ना कि आंसर, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन हैं, इनका आंसर आप लोगों को याद करना है। लिखा है कि मैकाइवर एवं पेज का के अनुसार, ठीक है, यहाँ पर के होना चाहिए, के अनुसार समाज की अवधारणा को सिद्ध कीजिए। तो मैकाइवर एवं पेज, ठीक है, के अनुसार समाज की अवधारणा क्या है उसके बारे में आप लोगों को लिखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ठीक है, समिति की महत्व की विवेचना कीजिए। समिति की क्या महत्व है, ठीक है, उसके बारे में आप लोगों को लिखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पशु समाज की विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए। पशु समाज की विशेषता क्या है, क्या विशेष है, क्या मुख्य पॉइंट है, वो आप लोगों को लिखना है। टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आने के पूरे चांसेस हैं, याद कर लीजिएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र, सॉरी, समाज तथा एक समाज में क्या अंतर है। जो समाज होता है और एक होता है एक समाज, उसमें क्या डिफरेंट है, क्या अंतर है, क्या बदलाव है, वो आप लोगों को लिखना है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस है। अगला क्वेश्चन है कि समुदाय यानी कि कम्युनिटी के आवश्यक तत्व को बताइए। तो समुदाय के जो मुख्य तत्व हैं, आवश्यक तत्व, वो कौन कौन से हैं, उसको आप लोगों को लिखना है और डिस्क्राइब करके लिखना है, क्योंकि लघु उत्तरीय बेस का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि परिवार के समाजशास्त्रीय महत्व की व्याख्या कीजिए। तो उस परिवार के जो समाज है, ठीक है, समाज के अनुसार परिवार की जो मुख्य महत्व है, क्या महत्व है, उसके बारे में व्याख्या का मतलब ये हो गया आप लोगों को कम से कम 1.5 से 2 पेज में उसका आंसर लिखना है, तभी पूरे नंबर मिलेंगे, याद रखिएगा, ठीक है, क्या महत्व है। और लिखा है कि विवाह के समाजशास्त्रीय महत्व की विवेचना कीजिए। तो विवाह के समाजशास्त्र, समाज के अनुसार विवाह का क्या महत्व है, उसके बारे में आप लोगों को लिखना है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि राज्य और समाज में अंतर बताइए। तो राज्य और समाज में क्या अंतर है? हालांकि इस क्वेश्चन को मैंने, इसका आंसर मैंने पिछली वीडियो में जब मैंने अपलोड की थी तो उसमें बताया भी था। तो ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका, तो याद रखिएगा राज्य और समाज में क्या अंतर है। ओके, अगला क्वेश्चन है कि हिंदू विवाह क्या है, इसके उद्देश्य की विवेचना कीजिए। तो हिंदू विवाह क्या है, शादियाँ क्या होती है हिंदुओं में, ठीक है, और इसके क्या उद्देश्य हैं वो आप लोगों को लिखना है, क्या क्या उद्देश्य हैं, मेन मेन पॉइंट आप लोगों को लिखना है, उसके बारे में उसका डिस्क्राइब भी करना है, डिटेल में भी लिखना है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि नातेदारी की श्रेणियों की विवेचना कीजिए। तो नातेदारी की क्या श्रेणी है वो आप लोगों को लिखना है, पॉइंट वाइज करके लिखना है, उसके बाद उसके बारे में डिटेल में लिखना है। तो ये टॉप लेवल के ग्यारह क्वेश्चन है। अगर आप ये सारे क्वेश्चन इन सभी का याद करके जाते हैं तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ इसमें से कम से कम दो से तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, अगर इनका सबका आंसर आप लोग पढ़ के और समझ के जाते हैं तो। वीडियो को और क्वेश्चन को कम से कम तीन से चार बार पढ़ लीजिएगा, तभी आप लोगों के समझ में आएगा। एग्जाम का टाइम है, आराम से अपनी तैयारी करिए और सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने क्वेश्चन बुक में इंटरनेट पर सर्च कर लीजिएगा और इनका सब आप लोग अपने पेन से अपने जो पेपर होगा उस पर लिख लीजिएगा, या फिर आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इन सभी क्वेश्चन का आंसर रिसर्च कर लीजिएगा, ठीक है। और ये टॉप लेवल के क्वेश्चन है। अगले वीडियो में और भी क्वेश्चन हम आपको बताएंगे, तब तक के लिए जय हिंद।